सुप्रीम कोर्ट में आज सीएए के अलावा पतंजलि विज्ञापन केस मामले पर भी सुनवाई हुई, जिसमें स्टेक होल्डर हैं बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण। तो दोनों से जुड़े मामले पर सुनवाई हुई, उनको फटकार लगाई गई, कहा गया जो पिछला नोटिस दिया गया था उसका जवाब क्यों नहीं दिया गया। अब अगले सुनवाई में उनको खुद बाबा रामदेव को, आचार्य बालकृष्ण को पेश होने को कहा गया है। साथ ही पूछा गया है कि क्यों ना आप खिलाफ अवमानना की कार्रवाई की जाए। तो इस तरह का रुख रहा पूरे मामले पर। और विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे हमारे वरिष्ठ साथी पीयूष जी। पीयूष जी, पहले तो हमको ये बताइए कि पूरा मसला क्या है, विज्ञापन का ये मामला क्या है जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने ये याचिका डाली हुई है।
बिल्कुल सौरभ, देखिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने ये याचिका इस आधार पर डाली थी कि जो एलोपैथिक दवाएं हैं उनको टारगेट करते हुए बाबा रामदेव ने कुछ विज्ञापन दिए थे और उन विज्ञापनों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से दाखिल की गई और ये वो विज्ञापन थे जिसमें आयुर्वेदिक दवाओं को लेकर के ये दावा किया गया था कि ये बीपी, शुगर जैसी बीमारियों को ठीक कर सकती हैं और इसी के बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने उसे आधार बनाते हुए इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में फिर आदेश जारी किया था और बाकायदे ये कहा था कि ऐसे भ्रामक विज्ञापन नहीं जारी किए जाएं और इन दवाओं की स्पष्टता को लेकर के बाकायदे पतंजलि की ओर से एक विज्ञापन और जारी किया जाए, लेकिन उस आदेश की तामील ठीक तरह से नहीं की गई, जिसके बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में फिर से अवमानना याचिका दाखिल की गई। 27 फरवरी को एक हेयरिंग हुई और उसमें आ, सुप्रीम कोर्ट ने पतंजलि और पतंजलि के मैनेजिंग डायरेक्टर जो आचार्य बालकृष्ण हैं उनको शो कॉज नोटिस यानी कि कारण बताओ नोटिस जारी किया जो अवमानना के लिए जारी किया जाता है और आ, उनसे जवाब तलब किया। लेकिन इस कारण बताओ नोटिस के जवाब में आचार्य बालकृष्ण और पतंजलि की ओर से कोई हलफनामा नहीं दाखिल किया गया, जिसको लेकर के आज जस्टिस हिमा कोहली की बेंच ने खासी नाराजगी जताई और इस मामले में बाबा रामदेव को भी पार्टी के तौर पे यानी कि पक्षकार के तौर पर शामिल कर लिया और उन्हें भी कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया।
जस्टिस हिमा कोहली और एहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच ने।
जी बिल्कुल, जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस अमानतुल्लाह की बेंच थी और इस मामले में आ, बाबा रामदेव को कारण बताओ नोटिस जारी हुआ और उन्हें पक्षकार के तौर पर शामिल कर लिया गया। साथ ही जस्टिस हिमा कोहली ने यह भी कहा कि इस मामले में इतनी लापरवाही की गई जबकि हमारी ओर से पिछली सुनवाई में ही आचार्य बालकृष्ण जो एमडी हैं पतंजलि के और पतंजलि कंपनी को बाकायदे शो कॉज नोटिस जारी किया गया था। अब इस मामले में अगली हेयरिंग की तारीख अभी तक स्पष्ट नहीं की गई है सुप्रीम कोर्ट की ओर से। हालांकि व्यक्तिगत तौर पर बाबा रामदेव को पेश होने के लिए कहा गया है और जो पतंजलि कंपनी के एमडी हैं आचार्य बालकृष्ण, उनको भी व्यक्तिगत तौर पर सुप्रीम कोर्ट में अगली सुनवाई के दौरान पेश होने का आदेश दिया गया है। अब देखना यह है कि जब अगली सुनवाई में दोनों व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट के समक्ष पेश होते हैं तो सुप्रीम कोर्ट का रुख कैसा रहता है, क्योंकि इस मामले में जवाब न दाखिल करने को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने बाबा रामदेव को पक्षकार के तौर पर शामिल किया है। हालांकि इस मामले में सीधे तौर पर वो पक्षकार नहीं थे और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से जो याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई थी उस याचिका में बाबा रामदेव पक्षकार नहीं थे। लेकिन आज जब सुप्रीम कोर्ट ने ये देखा कि आचार्य बालकृष्ण की ओर से अवमानना नोटिस, जो कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था 27 फरवरी को, उस पर कोई जवाब नहीं दाखिल किया गया, तब उन्होंने एक पक्षकार के तौर पर उनको शामिल किया और इस मामले में अगली सुनवाई में व्यक्तिगत तौर पर पेश होने का आदेश दिया। जी सौरभ।
जी, तो जस्टिस हिमा कोहली और एहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच काफ़ी सख्त थी। देखा जाए अगर जो जिस तरह की कार्रवाई हुई है आज, दोनों पक्षों की तरफ से इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और पतंजलि की तरफ से कौन से वकील सामने आए थे और क्या कुछ कुछ जिरह भी हुई, क्योंकि जो नोटिस भेजा गया था उसका जवाब नहीं दिया गया, उसके बाद आज कोर्ट सख्त था, तो क्या कुछ जवाब तलब भी हुआ, क्या कुछ बहस भी हुई?
देखिए, इस मामले में जब जो बेंच थी वो सुनवाई के लिए बैठी तो सीधे तौर पर उसने पूछा कि हमने पिछली तारीख में कारण बताओ नोटिस जारी किया था, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन से पूछा कि आखिर जो प्रतिवादी हैं यानी कि आचार्य आचार्य बालकृष्ण जो इस मामले में पतंजलि के एमडी हैं और उनको सीधे तौर पर कारण बताओ नोटिस पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने 27 फरवरी को जारी किया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन से पूछा कि आखिर जवाब अब तक नहीं आया इस मामले में। तब इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से ये कहा गया कि इस मामले में सीधे तौर पर लापरवाही बरती जा रही है और सुप्रीम कोर्ट को ये लगा कि ये एक तरह से नाफरमानी नाफरमानी है सुप्रीम कोर्ट की, लगातार उनके आदेशों को अनदेखा किया जा रहा है, जबकि इस मामले में अवमानना का कारण बताओ नोटिस जारी किया गया, उसके बावजूद जवाब नहीं दाखिल हुआ। तो ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट का रुख बहुत सख्त था और सुप्रीम कोर्ट ने आचार्य बालकृष्ण को तो नोटिस जारी किया ही और साथ में बाबा रामदेव को भी एक पक्षकार के तौर पर शामिल कर लिया और उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी करते हुए निजी तौर पर पेश होने का आदेश जारी कर दिया अगली सुनवाई में। आमतौर पर सुप्रीम कोर्ट कारण बताओ नोटिस जारी करते हुए व्यक्तिगत तौर पर पेश होने का आदेश नहीं जारी करता है। ये स्थितियां तभी आती हैं जब किसी पक्षकार की ओर से लगातार लापरवाही की जाती है और इस लापरवाही का खामियाजा उसे सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट के समक्ष पेश होकर के भुगतना पड़ता है। कई बार सुप्रीम कोर्ट जब ये समझती है कि इस मामले में कोई चारा और नहीं बचा है तभी सम्मन करती है और प्रतिवादी पक्ष होता है उसको सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट में तलब करती है। अगर प्रक्रिया देखें सुप्रीम कोर्ट की तो सुप्रीम कोर्ट में सीधे तौर पर सिर्फ वकील पेश होते हैं, कोई पक्षकार पेश नहीं होता है और सुप्रीम कोर्ट कभी ये नहीं कहता कि कोई पक्षकार पेश हो। अगर कोई आपराधिक मामला है तो वहाँ पर अपराधियों को भी नहीं ले जाया जाता, यानी कि जो आरोपी है उसको नहीं ले जाया जाता और न ही गवाही होती है वहाँ पर, क्योंकि ये प्रक्रिया पूरी हाई कोर्ट तक पूरी कर ली जाती है, यानी कि लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट। और सिविल मामले में भी ऐसी प्रक्रिया हाई कोर्ट तक या फिर ट्राइब्यूनल तक पूरी कर ली जाती है। सुप्रीम कोर्ट में ऐसी कोई प्रक्रिया नहीं होती है। सुप्रीम कोर्ट खास मौक़ों पर ही और या फिर लापरवाही के मामले में ही निजी तौर पर पेश होने का किसी को आदेश जारी करता है और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेश जारी कर दिया है। अब देखना यह है कि अगली अगली बार जब इस मामले पर सुनवाई होगी तब सुप्रीम कोर्ट में पेश होने वाले बाबा रामदेव और आचार्य आचार्य बालकृष्ण किस तरह से अपना पक्ष रखते हैं और सुप्रीम कोर्ट की नाराजगी को दूर करते हैं। जी सौरभ।
जी बिल्कुल। एक सवाल एक आम दर्शक के नाते मुझे लगता है जो लोगों के मन में भी आ रहा होगा, आपने कहा कि उन्होंने कोर्ट ने अभी अगली तारीख नहीं बताई है, तो ये अगली तारीख क्यों नहीं बताई, एक मेरा सवाल ये है। और मान लीजिए कि अगली तारीख पर भी जो तय होती है उसमें बाबा रामदेव या आचार्य बालकृष्ण पेश नहीं होते तो किस तरह की कार्रवाई हो सकती है?
देखिए, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट का अगर कोई कारण बताओ नोटिस का भी उल्लंघन करता है और व्यक्तिगत तौर पर भी पेश नहीं होता है तो सुप्रीम कोर्ट सीधे तौर पर अवमानना की जो कार्रवाई है उसको इनिशिएट कर सकता है, आगे बढ़ा सकता है और जो अवमानना की कार्रवाई का अगला आदेश है वो जारी कर सकता है। क्योंकि अवमानना की जो कार्रवाई होती है वो सुप्रीम कोर्ट अगर शुरू करता है तो उस पर बाकायदा दूसरे पक्ष को यानी कि प्रतिवादी पक्ष को भी आ, मौका देता है कि उसकी ओर से अवमानना नहीं की गई है या सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अनदेखी या लापरवाही उसके प्रति नहीं की गई है। लेकिन इस मामले में चूंकि एक गलती आचार्य बालकृष्ण और पतंजलि की ओर से पहले ही हो चुकी है, तो ऐसी स्थिति में अगर बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण और पतंजलि अगली सुनवाई में नहीं पेश होते हैं तो उसका सीधा खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ेगा, सुप्रीम कोर्ट की अवमानना को झेलना पड़ेगा। और इस मामले में तारीख न देने की जो वजह है, सुप्रीम कोर्ट से जब इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की ओर से ये पूछा गया कि इस मामले में तारीख क्या है, तब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारे आदेश में आप पढ़ लीजिएगा। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने व्यक्तिगत तौर पर बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण को पेश होने का आदेश जारी करते हुए ये भी गौर किया कि इस मामले में जो तारीख है वो ऐसी रहे कि सुप्रीम कोर्ट के पास बहुत ज़्यादा मामले ना हों। चूँकि आमतौर पर सुप्रीम कोर्ट के पास बहुत सारे मामले होते हैं और ऐसे में जस्टिस हेमा कोहली की बेंच के सामने कई अहम मामले सामने आते हैं, तो ऐसी स्थिति में आ, कोई अहम मामला उस दिन न लगा हो, ये ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट उस दिन की तारीख देगा।
जी।
और अब देखना ये होगा कि बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण अमुक तारीख को पेश होते हैं या नहीं होते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट की ओर से दी जाएगी उन्हें व्यक्तिगत तौर पर पेश होने के लिए, और कारण बताओ नोटिस का भी जवाब उन्हें स्पष्ट करना होगा। जी सौरभ।
बिल्कुल, बहुत धन्यवाद पीयूष जी, आपने पूरे विस्तार से इस पूरे मामले को समझाया हमें, आप जुड़े इसके लिए बहुत धन्यवाद। बाकी जैसा कि आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट पतंजलि विज्ञापन केस के मामले पर काफ़ी सख्त था। उसने साफ तौर पर कह दिया है कि बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण को अगली सुनवाई अगली तारीख पर खुद पेश होना होगा और सफाई देनी होगी, क्यों ना उन पर अवमानना की कार्रवाई की जाए। तो देखने वाला होगा कि अगली तारीख में इस मामले पर क्या होता है। जो भी होगा आप तक अपडेट हम पहुंचाएंगे। आप देखते रहिए TV9 डिजिटल। शुक्रिया।